पुलिस ने रोका तो उसने तलवार निकाल ली वीडियो में दिख रहा है कि ट्रक का ड्राइवर ट्राइविक पुलिस पर तलवार तांता दिखाई दे रहा है माबला घंटा घर चौक इलाके का है जहां पंजाब के ट्रक ड्राइवर को यातायाद पुलिस कर्मियों ने रुकने का इशारा किया तो ट्रक ड्राइवर ने पुलिस कर्मियों से अभधरता शुरू कर दी और इसके बाद आरोपी ड्राइवर को गाड़ी से उतरने के लिए जब बोला गया तो आरोपी ट्रक ड्राइवर ने तलवार निकाल ली और सिपाहियों को पीछे हट जाने की धमकी देने लगा पुलिस और ड्राइवर के बीच चल रहा है इस हंगामे का वहाँ पर कुछ मौजूद लोगों ने वीडियो बना लिया आप देखे किस तरीके से तलवार निकालता है और एकदम से पुलिस वाले पर जपटता है इस हंगामे के बीच वीडियो भी बन रहा था जिसके बाद वीडियो पूरे जिले में तेजी से वाइरल हो रहा है फिलाल पुलिस ने आरूपी ट्रक ड्राइवर को हिरासफ में लेने के बाद साहे 12,000 रुपे का चालान किया है तो आप तस्वीर देखिए कि इस तरीके से एकदम से जो ट्रक ड्राइवर हो तलवार निकाल लेता है और नीचे कूट कर पुलिस वाले पर तान देता है तो ये हालात हैं और सवाल यही है कि आखिर ऐसी क्या वज़े थी कि ट्रक ड्राइवर को इतना गुस्ता आगया कि वो तलवार लेकर पुलिस वाले पर मारने के लिए हाथ उठा रहा था हला कि उसमें मारा नहीं लेकिन ये जो तस्वीर है अगर यहां पर ड्राइवर आपाक होता तो एक बड़ी घटना के तौर पर सामने आ सकती थी साड़े बारह हजार रुपए का चालान बाद में इसका काड़ दिया गया हापुर में दबंगो का कहर देखने को मिला यहां के थाना देहाथ शेत्र में दबंगो ने एक चात्र को तालिबानी सजा दी दबंगो ने युवक की बेरहमे से पिटाई कि उसे राड और डंडो से इतना पिटा कि युवक को गंभीर चोटे आई हैं हैरानी की बात यह है कि वीडियो भी मार पीट करने वाले लोगों ने उनके सहयोगी ने बनाया जो अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है फिलाल वीडियो के आधार पर पुलिस ने मकदमा दर्ज कर लिया है और सभी आरोपियों की तलाश की जा रही है तो यह तस्वीरें इतनी दहलाने वाली हैं कि यह हम आपको बिना धुदला की नहीं दिखा सकते लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इंसानियत किस हद तक मर चुकी है जिस तरीके से युवक को मारा गया वो इतना बेबस हो गया था कि दर्द की चीखें भी उसके मूंसे नहीं निकल पा रहे हैं और बड़ी खबर इस वक्त की भृष्टाचार के खिलाफ मुख्यमंत्री ने बड़ी कारवाई की निलंबित आईस के खिलाफ यो डबलू जांच के आदेश दे दिये गए हैं उन्नाव के पूर्व डियम के खिलाफ जांच होगी इसकोल सामग्री में 10 करोड के घुटाले का मामला सामने आये था कंपोजिट ग्रांट घुटाले में उन्नाव के डियम को निलंबित किया गया था लेकिन उनकी मुसीवत इतने से कम नहीं होई अब उनके खिलाफ योडबलू की जांच के आदेश भी दे दिये गए हैं तो ब्रस्टा चार के खिलाफ मुक्यमंत्री योगी आदित तिनाथ ने बड़ी कारवाई की है निलंबित आईस के खिलाफ योडबलू की जांच के आदेश जारी कर दिये गए हैं उन्नाव के पूर्व डियम के खिलाब जाच होगी स्कूल सामगरी में 10 करोड के घोटाले का पूरा मामला है कमपोजिट ग्रांट घोटाले में निलंबित हुए थे उन्नाव के डियम सबासांसाद आजम खान के एक बार फिर मुश्किले बढ़ गई है कोट ने आजम खान के साथ ही उनके बेटे और पत्नी के खिलाब गयर जमानती वरंड जारी किया है दरसल बेटे अब्दुल्ला आजम के जन्व प्रमार पत्र के मामले में लगी एंटिस्जिबेटरी बेल खारिच कर दी गई है इस मामले में सुनवाई करते हुए कोट ने लगातार गयर हाजिर होने पर तीनों के खिलाब सक्त कारवाई की है बारत के महालेखा परिक्षक और नियंतरक ने अपनी रिपोर्ट में ये सामने बताया है कि 2017-18 के दोरान उतर प्रदेश के चार विभागों के अफसरों के अनियमित्ता की वज़े से प्रदेश को 706 करोड से जादा का नुकसान उठाना पड़ा है कैकि ये रिपोर्ट सुमवार को उतर प्रदेश विधानसभा में पेश की गई जिसमें प्रदेश के चार विभागों में अनियमित्ता की वज़े से सरकारी खजाने को हुए नुकसान का जिक्र है रिपोर्ट में कामर्शियल टेक्स विभाग के अलावा भूतत्व, खनिकर्म, इस्टांप विभाग और आपकारी विभाग के नाम है तो अफसरों का जो खेल है जो लापरवाहिये उससे उतर प्रदेश के खजाने को बड़ा चूना लगा है और खजाने पर अफसरों का जो खेल है उभारी पड़ गया कमर्शियल टेक्स विभाग को नुकसान हुआ क्योंकि वैपारियों पर टेक्स जो पेनल्टी लगनी थी वो नहीं लगाई गई इसके अलावा आपकारी विभाग को भी नुकसान हुआ है तो तीन विभाग सीधे तोर से नुकसान की जद में है भूतत और खनी कर्म की बात करें तो करीब 226 करोड रुपए का नुकसान हुआ है पट्टा धारकों से रॉयल्टी नहीं वसूली गई इस वज़े से ये नुकसान की रखम सामने आई है और वसूली को लेकर अफसर गंभीर नहीं दिखे ये सीएजी की रिपोर्ट में कहा गया है वहीं अगर हम बात इस टाम पेवं पंजियन विभाग की करें तो विभाग को करीब 36 करोड रुपए की चपत लगी है यहाँ पर भी लापरवाही सामने आई नियमों को ताक पर रखकर रजिश्ट्री करवाई गई इस वज़े से नुकसान हुआ विभाग को और दस्तावेजों के गलत वर्गी करण से भी इस टाम पेवं पंजियन विभाग को भारी नुकसान जेलना पड़ा आवासी भूमी दिखाई गई क्रिसी भूमी तो ये भी एक नुकसान की वज़े बनी और विभाग को करीब एक से क्यानवे करोड़ रुपे का नुकसान जेलना पड़ गया उत्तर प्रदेश में सीएजी की रिपोर्ट आई है कई भी भागों में भारी भिष्टाचार के मामले सामने आये हैं चाहे खनीज हो आपकारी हो भूमी हो इसके अलावा जिस तरह से सरकारी अपसरों की लापरवाही हुई उन लापरवाहियों के बाद भी अधिकारियों को इनाम दिया गया इससे असपस्ट होता है सरकार CIG रिपोर्ट का अधियन कर ले उसमें जिसमें असपस्ट तौल पर बताया गया है कि उत्तर प्रदेश की विकासदर गम हुई है उत्तर प्रदेश में किसानों की बदहाली हुई है उसके बाद भी सरकार अगर पीर्थ तपाती है तो अपने और इस वक्त की बड़ी खबर करू करते हैं दिल्ली में आयोध्या परवायुजित होगा इंद्रा गांधी राष्ट्री कला केंद्र में 28 फरवरी से 1 मार्श तक ये चलेगा सांसद लल्लू सिंग करेंगे आयोजन कैबिनेट मंत्री स्मृत इरानी उद्गाटन करेंगी आ और राम जन्मभूमी तीर्थ छेत्र ट्रस्ट के जो दो सदस्य हैं एक अध्यक्ष एक महा सचीव यानि कि महंत्र नित्य गुपाल दास और चंपतराय भी इसमें शामिल होंगे अयोध्या में राम मंदिर निर्वान के लिए गठिट ट्रस्ट पर दिगवजय की आपत्ती सामने आई है और संत समाज ने नाराजगी जाहिर की बिलकुल दिगविजय सिंग का मानसिक संतुलन बिगड़ चुका है उनको कहीं मेंटल हस्पिटल में इलाज लेने की आवसेकता है और ऐसे भी जो पार्टी मर्यादा पुशुत्तम प्रभु सीराम के अस्तित्व पर सवाल खड़ा करती रही है जो पार्टी मर्यादा पुशुत्तम भगवान सीराम को कालपनिक तक कह दिया जी और दिगविजय सिंग का बयान जब भी आया वो बहुत संख्यक समाज के बिरोध में आता रहा है तो ऐसे नेता का जो है राम मंदिर पर कोई भी बयान देना वो संदेहास्पद है और रह गई बात है संग की तो राश्टी स्वयम सेवक संग की ही देन है कि जो राम मंदिर का इतना अच्छा फैसला आया है और आज बंदे मातरम जैसी राम के जो नारे लग रह पूरे देश में ये संग की देन है और आज़्ध्या पहुंचे बीजेपी के प्रदेश सद्धक्ष सुतंतर देव सिंग ने राम जन्मुमी तिरचेत्र के 27 सद्ध से और निर्मोही अखाड़े के महन दिनें दरदास से मुलाकात की दोनों की मुलाकात बंद कमरे में हुई हाला की बीजेपी प्रदेश सद्धक्ष ने इस मुलाकात को अबचारिक बताया दोनों लोगों की वारता के बाद सुतंतर देव सिंग ने राम जन्मुमी और हन्मान गढ़ी दर्शन करने के लिए वो पहुँचे कॉंग्रिस नेता पुयल पुनिया ने दिल्ली में सी ए के विरोध में भड़की हिंसा को लेकर किंद्र सरकार पर निशाना साधा है आरक्षन बचाओ यात्रा निकाल रहे पुर्देस अध्यक्ष अजय कुमार ललू ने कानून के खिलाफ सदन में नया विध्यक लाने के मांग किये है मुन्ना बजरंगी अत्याकान की जाच अब सी बियाई करेगी हाई कोट ने मुन्ना बजरंगी की पतनी सीमा सिंग की याचिका पर सुनवाई करते हुए सी बियाई जाच के आदेश दिये हैं आपको बता दें कि जुलाई 2018 में बागपत जेल में मुन्ना बजरंगी के हत्या की गई थी इस मामले में सीमा सिंग ने साज़िश के आरूप लगाए थे क्योंकि जिस मुकदमे में उन्हें जासी जेल से बागपत लाए गया था कोट ने मुन्ना को पेश करने की ज़रुवत से इंकार कर दिया था हत्याकांड की सीबिया जाज की आदेश होने पर सीमा सिंग से हमारे समबाददाता ने खास बात चीट की हमारे साथ बात करने के लिए मुन्ना बजरंगी की पतनी सीमा सिंग जी हैं उनसे पूछेंगे कि आखिर उनको सीबिया जाज कराने की जरूरत क्या पड़ी सीमय जी क्या एसी बिंदू थी जिससे आपको लगता है कि इस पूरे मामले में उत्तर प्रदेश पुली सही जांच नहीं कर रही है और CBI से एक सही जांच होगी आपको भरोसा नहीं हो पाया पाया बड़े लोग हैं इस में बड़े बड़े नेता लोग हैं और ऑर भी बड़े लोग हैं कुछ सासन प्रसासन है अब यह CBI जांच करेगी तो सारी चीजें क्लियर होंगी कि कितने लोग हैं जो मेरा अंदेशा है जो चीजें मैंने बोली हैं देखिए आप वही सब चीज जो किया है जिनके मैंने नाम लिये हैं जिन जिन पर मैंने अंदेशा किया है नेता लोग प्रसासन साशन की मिदी भगत इसमें है और आप देखेगा सी बीयाई जांच में यह निकल कर आएगी बात तो सिभा सिंग को आप सुन रहे थे उन्होंने ही याचिका लगाई थी और कई ऐसी बातें रखी गई कोड के सामने जिसमें सी बीयाई जांच की मांग की गई और कहा गया कि जो हत्या हुई है इसमें मसला पूरा संदिक्द है यह सुन योजित साज़िश लगती है और अब सी बीयाई जांच होगी यह साफ हो गया तो 9 जुलाई 2018 को मुन्ना बजरंगी के हत्या हुई थी बागपत जेल के अंदर मुन्ना बजरंगी का मर्डर हुआ था और गैंक्ष्टर सुनिल राठी पर हत्या कारूप लगा था लेकिन सी बीयाई जांच की मांग की गई थी और अब सी बीयाई जांच होगी यह भी अब एक छोड़े से ब्रेक का है फोरण अज़र होते हैं और इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली में चल रहे हिंसा को देखते हुए गौतम बुद्ध नगर पुलिस ने दंगा भड़काने वाले शरारती तत्यों को पकड़ने के लिए चेकिंग अभियान चलाया है दिल्ली के हिंसा को देखते हुए पुलिस अलर्ट पर है और वहीं सतर्वता को बरतते हुए नोईडा थाना सेक्टर 20 के अंतरगर पढ़ने वाली जुन्डपूरा पुलिस चौकी पर खुद पुलिस के आला धिकारियों ने खड़े होकर चेकिंग अभियान करवाया है तो जो दिल्ली की आग है वो कहीं उत्तरप्रदेश में दाखिल ना हो जाए क्योंकि नोईडा की बात करें अगर हम तो दिल्ली से सीमा सटी हुई है और यही वज़े है कि सेक्टर 20 थाना का जो छेतर है वहाँ पर सगन चेकिंग अभियान चलाया गया और जो पुलिस के आ प्रकिल किसी बेकीमत पर नहोने पाए। पार्ट से हैं उसे एरिया कि उनलों के साथ कोडिनेट कर रहे हैं उसे लगातार हमारी बात हो रही है और हमको कहा रहे हैं कि अगर हमें हमारे तरफ से कुछ लोग जाकर वहां उसका उसमें पार्ट लेना करें और कॉंग्रस ने वरकिंग कमेटी के बैठक बुलाई है दिली इंसा को लेकर बैठक बुलाई गई वो दवार को सुबह 10 बजे बैठक होगी तो सवाल यही है कि साग को भुजाने के लिए सियासी सकरिता दिखेगी या फिर इस आग में सियासी रोटी को जोकने का प्लान बनेगा क्योंकि सियासी तोर पर यहां पर अपील बहुत जरूरी हो जाती है कि शान्ती की अपील हो लेकिन कई बार कुछ बयान इस तरीके से आते हैं कि आलाद बिगड़ते हैं लेकिन बड़ी खबर यह है कि कॉंग्रस ने वरकिंग कमेटी की बैठक बुलाई है और हिंसा को लेकर चर्चा होगी सुबह दस बजे बुद्वार को यह बैठक होगी SCHT पर आज लहाबाद हाई कोट ने बड़ा आदेश देते हुए कहा है कि बंद कमरे के घटना पर SCHT लागू नहीं होता है सोनबद्र के केपी ठाकूर की याचिका पर सुनवाई करते हुए जश्चिसार के गौतम नहीं आदेश दिया केपी ठाकूर के वकील का कहना था कि ठाकूर खनन विभाग के अधिकारी हैं और विभाग के कर्वचारी विनोत कुमार तने के खिलाफ जाँच लंबित थी कोई भी ऐसा शक्स नहीं था जो इस घटना का गवाह रहा हूँ और यहां पर वक्तिक ब्रेक का है कि अधिक ब्रेक का है